Hello everyone, welcome once again in my YouTube channel in AK career academy. तो देखिए, अभी हम लोग क्लास टेंथ के फिजिक्स को पढ़ रहे हैं, जिसमें आपको पहला चैप्टर पढ़ाया जा रहा है प्रकाश का परावर्तन यानी Reflection of light. और इसमें पिछले वीडियोज में हम लोग इसके न्यूमेरिकल क्वेश्चंस को भी कंप्लीट कर चुके थे और आज के वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं इसके इंपॉर्टेंट शॉर्ट टाइप और इसके इंपॉर्टेंट लॉन्ग टाइप क्वेश्चन कौन-कौन से हैं। तो देखिए, आज हम केवल क्वेश्चंस को बताएँगे कि कौन-कौन महत्वपूर्ण है और उसका आंसर आप कैसे लिखेंगे ये बताएँगे। और अगर आप मेरे वीडियोज को पूरा कंप्लीट देखें, यानी इस चैप्टर के जितने भी वीडियोज अपलोड किया गया है, अगर आप उन सारे वीडियोज को देखें तो इन सारे क्वेश्चंस का आंसर आप आसानी से लिख पाएँगे। और ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं शॉर्ट टाइप क्वेश्चंस की। और आपको बता दें, देखिए पहला क्वेश्चन कहा रहा, प्रकाश एक प्रकार की ऊर्जा है कैसे? तो आपको इसका आंसर लिखना है कि प्रकाश एक प्रकार की ऊर्जा कैसे। आपको बताया गया था शुरू की क्लास में कि कोई भी ऊर्जा ही होता है, जैसे विद्युत ऊर्जा हुआ या रासायनिक ऊर्जा हुआ, वही जो है प्रकाश ऊर्जा में, जैसे लालटेन के तेल में जो र-, होता है रासायनिक ऊर्जा होता है, विद्युत बल्ब में हो, टॉर्च में विद्युत ऊर्जा होता है, जो आगे चल के प्रकाश ऊर्जा में परिवर्तित होता है। तो मतलब इसी बेस पे हम बताए थे कि प्रकाश को भी ऊर्जा कहा जा सकता है। तो आपको सिस्टमेटिक इसका आंसर लिखना है। आप सारे वीडियोज को देखे हो तो आप अच्छा से आंसर लिख सकते हो, और अगर आप सारे वीडियोज नहीं देखे हैं तो पहले सारे वीडियोज को देख ले इस चैप्टर का, फिर इसके क्वेश्चन प्रैक्टिस वाले मतलब वीडियो को देखें, यानी इसके क्वेश्चंस को समझें। अब देखिए, दूसरा क्वेश्चन आपका कह रहा है कि प्रकाश के परावर्तन से आप क्या समझते हैं। यानी हम बताए थे कि जब किसी सतह से टकराकर प्रकाश की किरण लौटती है तो फिर इसी प्रक्रिया को प्रकाश का परावर्तन कहते हैं। फिर तीसरा क्वेश्चन है, प्रतिबिंब से आप क्या समझते हैं, यानी व्हाट इज इमेज। फिर देखिए चौथा क्वेश्चन है, गोलीय दर्पण क्या है, ये भी आपको बताया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, उत्तल दर्पण के उपयोग को लिखें, यानी उत्तल दर्पण के, और यहाँ एग्जाम में आपसे दो उपयोग पूछा जाता है उत्तल दर्पण के, तो उत्तल दर्पण के दो उपयोग लिखें, ये क्वेश्चन है आपका। नेक्स्ट कह रहा है आवर्धन से आप क्या समझते हैं, और फिर क्वेश्चन है नेक्स्ट, एक समतल दर्पण का आवर्धन प्लस एक होता है, इसका क्या अर्थ है। तो ये सात क्वेश्चन जो आपको दिखा, सबसे पहली चीज कि ये सातों क्वेश्चन जो है शॉर्ट टाइप के हैं, लेकिन इसके आंसर बहुत छोटे-छोटे हैं, यानी थोड़ा-थोड़ा सा इसका आंसर होगा। और देखिए शॉर्ट टाइप में कुछ क्वेश्चन ऐसे भी पूछ ले जाते हैं जिसका आंसर थोड़ा सा लॉन्ग हो जाता है। तो आइए हम वैसे क्वेश्चंस को अब देखेंगे। तो देखिए आठ नंबर क्वेश्चन आपका कह रहा है, पारदर्शी, पारभासी और अपारदर्शी पदार्थ से आप क्या समझते हैं। आसान है, हम आपको बताए थे ट्रांसपेरेंट, ट्रांसलूसेंट और ओपेक के बारे में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, यानी नौ नंबर, दैट किरण पुंज क्या है, यह कितने प्रकार का होता है, प्रत्येक का वर्णन करें। फिर इसके बाद दिया गया है प्रकाश के परावर्तन के नियमों को लिखें स्वच्छ नामांकित चित्र के साथ। अब आइए इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वहां पे दिया गया है कि आभासी प्रतिबिंब और वास्तविक प्रतिबिंब में अंतर स्पष्ट करें। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कहा रहा समतल दर्पण में बने प्रतिबिंब की विशेषताओं को लिखें। फिर क्या है नेक्स्ट, उत्तल दर्पण और अवतल दर्पण में अंतर स्पष्ट करें। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है उत्तल दर्पण और अवतल दर्पण की फोकस से आप क्या समझते हैं, यानी दोनों के फोकस को अलग-अलग डिफाइन करना है। और फिर आ, मतलब लास्ट क्वेश्चन जो है इस शॉर्ट टाइप का, यानी जो पंद्रह नंबर क्वेश्चन है वो दिया गया है अवतल दर्पण के उपयोगों को लिखें। तो इस प्रकार ये सारे शॉर्ट टाइप क्वेश्चंस हैं। और अब इसके बाद हम आपको बताते हैं इसके इंपॉर्टेंट लॉन्ग टाइप क्वेश्चंस कौन-कौन से हैं, आप उसको भी देख लीजिए। तो देखिए एक नंबर लॉन्ग टाइप क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है, आपतित किरण, परावर्तित किरण, आपतन बिंदु, आपतन बिंदु पर खींचा गया अभिलंब, आपतन कोण, परावर्तन कोण को स्वच्छ किरण आरेख द्वारा समझाएं। तो आपको फिगर ड्रॉ करना है और फिगर ड्रॉ करके इसमें जितना भी चीज पूछा गया है उन सारे चीजों को डिफाइन करना है, उन सारे चीजों के बारे में लिखना है। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, दो नंबर, स्वच्छ नामांकित चित्र द्वारा गोलीय दर्पण के ध्रुव, वक्रता केंद्र, मुख्य अक्ष और वक्रता त्रिज्या को स्पष्ट करें। यानी यहाँ भी गोलीय दर्पण का साफ साफ फिगर बना के और उसमें शो करके कि ध्रुव, वक्रता केंद्र, वक्रता त्रिज्या, मुख्य अक्ष सबको किरण आरेख में भी शो करके और तब जाकर उसका, उसको हमें डिफाइन करना, परिभाषित करना है। अब देखिए तीन नंबर इसका क्वेश्चन कह रहा है कि फोकस दूरी वक्रता त्रिज्या की आधी होती है, इसको सत्यापित करें। यानी हम लोग जो फॉर्मूला पढ़े थे F is equal to R by two, proof करा गया था, उसके लिए स्पेशल वीडियो हम बनाए थे। तो देखिए आपको F is equal to R by two फॉर्मूले को ही यहाँ साबित करना है कि फोकस दूरी वक्रता त्रिज्या की आधी होती है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया गया है, अवतल दर्पण में बने प्रतिबिंब की प्रत्येक स्थितियों को स्वच्छ किरण आरेख द्वारा दिखाएं। यानी अवतल दर्पण में जितना छह स्थिति बना था ना प्रतिबिंब का, हम किरण आरेख खींचे थे जब वस्तु ध्रुव और फोकस के बीच स्थित हो, जब वस्तु फोकस पर स्थित हो, ऐसे करके छह स्थिति बनाए थे। तो आपको इन सभी स्थितियों को स्वच्छ किरण आरेख द्वारा दर्शाना है, तो ये लॉन्ग टाइप क्वेश्चन बन जाएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, उत्तल दर्पण में भी बने प्रतिबिंब को स्वच्छ किरण आरेख द्वारा दर्शाएं तथा इसका प्रकृति भी लिखें। यानी उत्तल दर्पण में भी प्रतिबिंब कैसे बनता है, तो वहां तो एक ही कंडीशन है, तो आपको वहीं एक कंडीशन स्वच्छ किरण आरेख से दर्शा देना है और उस प्रतिबिंब का नेचर कैसा है, प्रकृति कैसा है, उसको भी शो कर लेना है।
फिर आपका नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, दर्पण सूत्र को सत्यापित करें, यानी प्रूफ करना आपको one by F is equal to one by V plus one by U. बताया था ना दर्पण सूत्र यही होता है, one by V sorry one by F is equal to one by V plus one by U. ये फॉर्मूला जो आपको यहाँ पे प्रूफ कर लेना है, साबित करना है। और फाइनली लास्ट क्वेश्चन आपका कह रहा है आवर्धन के फॉर्मूले को प्रूफ करें, यानी आपको यहां सत्यापित करना है m बराबर माइनस we by you, या आप कह सकते हैं h डैश बाई एच बराबर माइनस we by you, इस फॉर्मूला को प्रूफ करना। तो ये सारे लॉन्ग टाइप क्वेश्चंस थे। तो इस प्रकार आपको पहले चैप्टर का ये सारे शॉर्ट टाइप और लॉन्ग टाइप क्वेश्चंस हुए। तो इस वीडियो में हम इतना ही रहने देंगे। आप इन सारे क्वेश्चंस को अच्छे से प्रिपेयर कीजिए। स्टूडेंट्स के लिए अच्छा यही रहेगा कि इन सारे क्वेश्चंस का आंसर कॉपी में जस्ट फेयर फेयर के रूप में उसको नोट कर ले, लिख ले, बिकॉज ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और इसके बाद जो है हम नेक्स्ट वीडियो में इसके बहुत सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस, जो इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस है, उसकी डिस्कस करेंगे हम लोग।